नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस यूटूब चैनल में दोस्तों, 31 जनवरी 2018 को पूरे धर्ती पे खगरास चंद गरहन लग रहा है पूरे भारत में यह दिखेगा और पूरे भारत में ही इसका नियम पालन करना अनिवार्य है भू भाग में ग्रहन का समय शाम पाँच बच के 17 मिनट से रात त्री आठ बच के 42 मिनट तक रहेगा सुबह आठ बच के 17 मिनट से ही सु तक प्रारम भो जाएगा अता आठ बच के 17 मिनट तक भोजन कर सकते हैं बूढ़े बच्चे रोगी और गरभोती महला आशकता नुसार दोफ़र ग्यारतीस बचे तक भोजन कर सकते हैं रात त्री आठ बैयालिस पर ग्रहन समाप्त होने के बाद पहने हुवे वस्त्रुन सहित इश्नान और चंद दर्शन करके भोजन आदी कर सकते हैं ग्रहन के समय कुछ पालनी है नियो ग्रहन वेद के पहले जिन पदार्थों में कुछ या दूसी की पत्तियां डाल दी जाती हैं वे पदार्थे दूसित नहीं होते जबकि पके हुए अन का त्याक करके उसे गाय कुट्ते को डाल कर नया भोजन बनाना चाहिए ग्रहन वेद के प्रारम में तिल ये कुछ मिश्रिक जल का उप्योग भी अत्यावस्यक प्रस्तिती में ही करना चाहिए और ग्रहन शुरू होने से हंत तक अन ये जल नहीं लेना चाहिए समाने दिन से चन्रहन में किया गया पुनिकर्म जब, ध्यान, दान और इक लाग गुणा होता है ये गंगजल पास में हो तो चन्रहन में एक करोण गुणा फलिदाय होता है ग्रहन के समय गुरू मंतर, इश्ट मंतर अधो भगवन नाम के जब अवैस्यकरें ना करने से मंत्र को मलीनता प्राप्त होती है और दोस्तों एक बिसेश प्रयोग जो किसी भी सूर ग्रहन या चंद ग्रहन में किया जा सकता है साधक उस समय उपवाज पूरुग ब्रामे घृत का इसपर्स करके मंत्र का आठ हजार जब करे और ग्रहन सुधी होने के पस्चात उस घृत को पीले ऐसा करने से वह मेधा सकती धारण सकती तवित्व शक्ति तथा वाक सिद्धी को प्राप्त कर लेता है तो दोस्तों आज के वीडियो आपको कैसा लगा इसे लाइक जरूर कीजिए शेर कीजिए दूसरों में और हमारे चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले ने वीडियो के भी नोटिफिकेशन आपको मिल जाये करें धन्यवाद